साईराम बच्चों बच्चों, अब आपके एफ ए फोर एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, जिसका आपको टाइम टेबल और पोर्शन दोनों मिल चुका है। तो हमारा सबसे पहला एग्ज़ाम होगा हिंदी का। हिंदी का पोर्शन तो आपको पता है, ओ की मात्रा, औ की मात्रा, एक से दस तक गिनती और वचन, एक वचन बहुवचन, यानी सिंगुलर प्लूरल, ये आपको रिवाइज करके रखना है। तो टीचर इस सेशन में आपका रिवीजन ले रही है। तो चलिए हम शुरू करते हैं हमारा हिंदी रिवीजन। तो बच्चों देखिए, ये है प्रश्न पहला, चित्र के सही नाम पर सही का निशान लगाइए। टिक द करेक्ट आंसर. देखिए इंग्लिश में भी लिखा गया है, लेकिन आपको हिंदी भी रीड करना आना चाहिए। आपके अब, अब तक दो तीन एग्ज़ाम हो चुके हैं, तो आपको प्रश्न पढ़ना ज़रूर आना चाहिए। तो बच्चों चलिए आगे बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। अब बताइए ये चित्र काहे का है। आपको चित्र देखना है और आपको सही ऑप्शन पर टिक करना है। उसके लिए आपको तीनों ऑप्शन रीड करने हैं, कहीं ऐसा ना हो कि आप गलत ऑप्शन टिक कर दें। तो ये है छोटी सी बोट, जिसको हम हिंदी में कहते हैं, क्या कहते हैं, नौका। तो आपको चेक करना है तीनों ऑप्शन को। पहला है नौका, फिर है नौका और फिर है नौका। तो बच्चों कौन सा ऑप्शन सही है? तीसरा वाला। तो तीसरे वाले को आप क्लिक करेंगे। फिर बच्चों चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ क्या है? ये है, ये तो आप देख अपने घर में देखते होंगे, कील ठोकने के लिए यूज़ किया जाता है इसे। तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं हथौड़ा। क्या कहते हैं? हथौड़ा। अब आप तीनों ऑप्शन चेक कीजिए, हथौड़ा कहाँ लिखा है? फर्स्ट में लिखा है हथौड़ा, फिर लिखा है हथौड़ा और फिर लिखा है हाथोड़ा। कौन सा वाला सही है? सेकंड वाला। तो आप सेकंड वाले को आप ऐसे क्लिक करेंगे बच्चों। फिर आगे बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ।
अब क्या है बच्चों? ये है रुपए। हिंदी में इसको हम रुपए या नोट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नोट। तो आप तीनों ऑप्शन चेक कीजिए, नोट कहाँ लिखा है उसको आप टिक करेंगे। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है न को की मात्रा नो ट, फिर है ने ट, नॉट. तो आप बताइए कौन सा सही है? पहला वाला। तो उसको आप क्लिक करेंगे पहले वाले को, नोट। अब बढ़ते हैं आगे बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए, ये तो पक्षी आपको अच्छी तरह से पता है। इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पैरट। क्या बोलते हैं? पैरट। पैरट यानी तोता। तो बच्चों देखिए यहाँ तीन ऑप्शन है, तोता, तोटा और तोता। तो बच्चों कौन सा ऑप्शन सही है? तीसरा वाला। तो हम तीसरे वाले को क्लिक टिक करेंगे, आप लोग क्लिक करेंगे उसको। अब बच्चों आगे बढ़ते हैं। ये तो आपका जाना पहचाना पंछी है, पक्षी है, ये है कौवा। तो देखिए कौवा कहाँ लिखा हुआ है? फर्स्ट ऑप्शन में कौवा, कोआ, कौआ, कौन सा वाला सही है? पहला वाला। तो आप पहले वाले को क्लिक करेंगे। देखिए कौवा, समझ में आया बच्चों? इसलिए आपको तीनों ऑप्शन ध्यान से पढ़ने हैं, कहीं ऐसा ना हो आपका रॉन्ग आंसर पर क्लिक कर दें। अब बढ़ते हैं हम प्रश्न दूसरा। प्रश्न को पढ़ने की कोशिश कीजिए। सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। टिक द करेक्ट आंसर. तो बच्चों आगे बढ़ते हैं अपने प्रश्नों की तरफ। यहाँ देखिए, अब देखिए ये क्या है? क को ओ की मात्रा को और प्लस य प्लस ल, क्या बन गया? कोयल। क्या बन गया? कोयल। तो ऑप्शन चेक कीजिए। पहला ऑप्शन है कोयल, दूसरा ऑप्शन है कोयल और तीसरा ऑप्शन है कोयाल। तो बच्चों बताइए कौन सा ऑप्शन सही है? दूसरा वाला। तो आप इसको ऐसे टिक करेंगे, कोयल।
ध्यान से पढ़ना है बच्चों आपने। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए ये थोड़ा बड़ा वर्ड है, इसको ध्यान से पढ़िए। च को औ की मात्रा लगाई चौ, फिर क को बड़ी की मात्रा की, चौकी, फिर द को आ की मात्रा दा और फिर र। तो ये क्या बन गया? चौकीदार। क्या बन गया? चौकीदार। अब देखिए यहाँ पर तीन ऑप्शन है, आपको ध्यान से पढ़ना है। पहला है चो की दार, क्या ये सही है? फिर है च को औ की मात्रा चौ की दार। अब यहाँ पर देखिए क्या डिफरेंस है, ऊपर आप देख रहे हैं लिखा हुआ है, पर ऊपर क को बड़ी की मात्रा है, पर सेकंड वाले में यहाँ पर छोटी की मात्रा है, तो ये ऑप्शन भी गलत हुआ। लास्ट है च को औ की मात्रा चौ, क को बड़ी की मात्रा की, दार, चौकीदार। तो बच्चों कौन सा ऑप्शन सही रहा? तीसरा वाला। तो इसको आप क्लिक करेंगे। इस तरह से आपको बड़े ध्यान से देखना है कि आपका कौन सा ऑप्शन आपको टिक करना है। अब बच्चों आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये क्या है, ब को ओ की मात्रा बो, त, ल, बो, त, ल। अब ऑप्शन देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, पहला वाला, दूसरा वाला कि तीसरा वाला? पहला है बो त ल, फिर है बो ट ल, और फिर है बो ट ल। हिंदी में क्या कहते हैं? ऊपर देखिए, ऊपर जो स्प्लिट किया है उसको हमने ज्वाइन करके लिखा है, तो ब को ओ की मात्रा त और ल, मतलब पहला ऑप्शन सही है। तो बच्चों आप पहले ऑप्शन को क्लिक करेंगे, बोतल। अब बच्चों आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। अब देखिए च को औ की मात्रा चौ, क को आ की मात्रा का, ये है आपका प्रश्न। अब आपको ये देखकर आपको तीनों ऑप्शन में से चूज करना है। तो पहला ऑप्शन है च को ओ की मात्रा, तो ये हो गया चो, और क को आ की मात्रा चोका, तो क्या ये सही है? नहीं। दूसरा है च को औ की मात्रा और का, चौका। तो ये है सही ऑप्शन। तो इसको आप क्लिक करेंगे। तीसरा ऑप्शन है चौक। तो सही ऑप्शन कौन सा हुआ? दूसरा वाला। तो इसको आप क्लिक करेंगे। इसी तरह से बच्चों हम आगे बढ़ेंगे। अब आते हैं हम अगले प्रश्न पर। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा है। ख को छोटी की मात्रा खी, ल को औ की मात्रा ल और न को आ की मात्रा ना, खिलौना। अब यहाँ ऑप्शन में आप चेक कीजिए खिलौना कहाँ लिखा है और उसको आप टिक करेंगे। बच्चों खुद करने की कोशिश कीजिए। फर्स्ट है, फर्स्ट ऑप्शन रीड कीजिए, खी खी ल णा, तो ये तो गलत हो गया। फिर आप देखिए सेकंड ऑप्शन, खी ल ना, ये सही है? नहीं, क्योंकि ख को बड़ी की मात्रा दी गई है और हमने क्या देखा, ख को छोटी की मात्रा। तो लास्ट ऑप्शन देखिए, ख को छोटी की मात्रा खी ल ना। तो बच्चों कौन सा ऑप्शन सही है? तीसरा वाला। तो इसको बच्चों हम क्लिक करेंगे। अब बच्चों आगे बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की तरफ। निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। टिक द करेक्ट आंसर. चलिए आगे बढ़ते हैं। आपने लेसन पढ़ा है। लेसन में ढोल किसने बजाया? बच्चों ढोल किसने बजाया? ऑप्शन में दिया है ढोल, एक तो है खरगोश ने, तीस सेकंड है घोड़े ने और तीसरा ऑप्शन है कोयल ने। तो आपने lesson number lesson number ten तो पढ़ा है, ओ की मात्रा, उसमें जो लेसन है उसमें ढोल किसने बजाया? ढोल ढोल किसने बजाया? ढोल घोड़े ने बजाया। किसने बजाया? घोड़े ने। आपको लेसन में याद होना चाहिए किसने बनाया, बजाया। अब तो आप टिक करेंगे घोड़े ने बजाया। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
मौसा जी सौरव और गौरव के लिए क्या लाए? बताइए बच्चों, आपने लेसन पढ़ा है ना? मौसा जी सौरव और गौरव के लिए क्या लाए? किताब, पहला ऑप्शन है किताब, फिर है लड्डू और फिर है खिलौने। बताइए बच्चों, आपको देख रहे हैं पिक्चर में आपको क्लू दिया गया है। तो मौसा जी ने सौरव और गौरव के लिए क्या लाए? खिलौने। तो बच्चों, इसको हम टिक करेंगे, खिलौने। समझ में आया बच्चों? अब देखिए अगले प्रश्न की तरफ। पकौड़ी और कचौड़ी कौन लाया? कौन लाया? पकौड़ी और कचौड़ी कौन लाया? ऑप्शन है मौसी, चाचा, मामा। बताइए कौन लाया कचौड़ी? कचौड़ी मौसी लाई। कौन लाई? मौसी। तो आप क्या करेंगे? मौसी पर आप क्लिक करेंगे बच्चों। अब बच्चों हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। तोते ने किस पर पानी डाला? डाल दिया। तोते ने किस पर पानी डाल दिया? ऑप्शन में देखिए क्या लिखा है, कौवे पर, खरगोश पर या मोर पर? करेक्ट, खरगोश पर। तो हम ये सेकंड ऑप्शन जहाँ लिखा है खरगोश पर, उसको टिक करेंगे। अब बच्चों आगे बढ़ते हुए हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। खरगोश पर गुलाल किसने डाल दिया? याद आया आपको लेसन में है, खरगोश पर गुलाल किसने डाल दिया? ऑप्शन में दिया गया है तोते ने, सेकंड ऑप्शन है लोमड़ी ने और थर्ड ऑप्शन है कोयल ने। तो बताइए बच्चों कौन सा ऑप्शन सही है? करेक्ट, थर्ड ऑप्शन कोयल ने। तो बच्चों इस तरह से इस सेशन में हम इतना ही रिवीजन करेंगे। अगले सेशन में हम आगे का भाग, आगे का जो पोर्शन है उससे हम रिवाइज करेंगे।